तो जैसा कि हमने इसी वीडियो को प्रिविएस लेक्षर में छोड़ा था जिसमें बात कर रहे था जिसमें बात कर रहे था जी condition that altitudes of triangular concurrent हमने यहाँ पर बात की के let's say हमारे पर जब three equations आ गए थी और इसको हम लिख रहे थे in matrix form and in determinant form यहाँ इसके x ठीक है इसको coefficient यहाँ तीनों equation में जो x coefficient है और y coefficient है और value of c value of c मैंने first equation की लिखती थी अब second equation की क्या आजएगी minus x2 into x3 minus x1 minus y2 into x into y3 minus y1 इसी तरह से यहाँ पर देख ले minus x3 into x1 minus x2 and then minus y3 into y1 minus y2 ठीक है अब मैं थोड़ा से इसको right side पर करूँगा अब अगर यह जो determinant है यह जो determinant formula लिखे है अगर यह आ जाए equal to 0 so that means के यह तीनों के तीनों जो altitudes होते हैं triangle के concurrent होते हैं अब determinant हमने prove करना है के 0 के equal कैसे आ सकता है ठीक है हम property apply करेंगे देखें जी हम बात simply करेंगे adding rows adding second and third rows to first row यहनी second row और first third row को this is second ठीक है this is third इस row को आप first में add कर दें तो आप देख लें आपके पास answer क्या आएगा ठीक है answer क्या आएगा आप देखें x2 अगर आप add करते हैं तो देखें x2 minus x2 से cancel x3 minus x3 से cancel minus x1 plus x1 से cancel इसका मतलब है यह क्या हो जेगा 0 ठीक है y2 because यह सब add करेंगे इसमें y2 minus y2 से cancel y3 minus y3 plus y3 से cancel minus y1 यह basically y1 ठीक है plus y1 से cancel ठीक है तो यह यहाँ पे भी क्या आगा है 0 इसका मतलब है यहाँ पे अगर आप देखें तो minus x into x2 minus x3 ठीक है इसका अगर आप देखें तो alternate होगा plus x plus x into यहाँ यह बलकि आप इसको अगर आप simplify कर लें ठीक है इसको अगर हम simplify कर लेते हैं ठीक है तो यह बन जाएगा चले यह आपके लिए just as a homework मैं दे रहो हूँ because यह हमने बिलकुल आप यहाँ पे देखें तो यह बन जाएगा minus x यह basically x1 है ठीक है this is x1 मैंने यहाँ पे छोड़े हूँ है बिलकि यहाँ पे देख ले minus x1 into x2 ठीक है और minus into minus plus x1 into x2 यह आपको समझ आ रही है कि cancel out हो जाएगा ठीक है यहाँ पे मैं लिख देता हूँ minus x1 x2 इसके बाद minus into minus plus x1 x3 ठीक है x3 minus y1 y2 ठीक है इसके साथ and then minus into minus plus y1 plus y1 y3 इसे तरह add करे हैं तो आजेगा minus x2 x3 minus plus x2 x1 minus y2 y3 plus y1 y2 minus x3 x1 plus x3 x2 minus y3 y1 plus y3 y2 आप देखें यह मैंने सब लिख दी है minus x1 x2 plus x1 x2 plus x1 x3 और इसी तरह से minus x1 x3 minus y1 y2 इसके बाद आगया plus y1 y2 plus y1 y3 minus y1 y3 ठीक है minus x2 x3 plus x2 basically x2 था x2 x3 ठीक है minus y2 y3 plus y2 y3 आपके सामने हैं यह सब 0 होगया इसका मतलब अब बाकी जो term of the determinant है वो बेशक जो भी होगर एक आपने column यह row 0 कर ली इसका मतलब अब डिटामिनेट इस इकल लो 0 हैंस प्रूव अल्टीटूड अफ ट्राइंगल अल्टीटूड अफ ट्राइंगल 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 आर क्या है concurrent क्या होते है और concurrent यह हमने यहां पर प्रूव कर दिया कि ट्राइंगल के जो जो होंगे किसी भी ट्राइंगल के जो अल्टीटूड होते हैं वो हमेशा क्या होते हैं concurrent होते हैं आप बेशक अगर आप देखें तो इसके real time में जाके आप इसके लिए numerical भी solve कर सकते हैं और basically strategy यही होगी और आप बड़े अराम से इसको प्रूव कर सकते हैं